नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है let's inside YouTube channel पे और मेरा नाम है विजेश। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत बढ़िया सा एक मॉड्यूल दिखाने जा रहा हूँ। तो ये मॉड्यूल वोल्टेज को बूस्ट भी करता है और वोल्टेज को कम भी करता है, मतलब इसको बक कन्वर्टर भी बोलते हैं और बूस्ट कन्वर्टर भी बोलते हैं। तो आपको एक ही मॉड्यूल में बक एंड बूस्ट कन्वर्टर मिल जाता है। तो इसमें आप देख सकते हो इसकी वोल्टेज की जो रेंज है, इनपुट वोल्टेज रेंज और आउटपुट वोल्टेज रेंज कुछ इस प्रकार से है। तो आप इसमें इनपुट वोल्ट मैक्सिमम 12 वोल्ट देख सकते हो, मिनिमम 3.5, और जो उसके आउटपुट है वो आपको 1.2 से 24 वोल्ट तक आप इसको बूस्ट भी कर सकते हो और उसको आपको वोल्टेज डीम करना है, डीमर का यूज़ भी कर सकते हो। एसी नहीं है, डीसी पे काम करता है। तो इस प्रकार से कुछ डिवाइस है। इसमें इनपुट के लिए आपको दो यूएसबी सॉकेट मिलती है, एक है यूएसबी टाइप ए और एक जो है वो माइक्रो यूएसबी है। इसके अलावा आपको यदि 12 वोल्ट का पावर सप्लाई इसमें देना है तो आप देख सकते हो एक जगह इन लिखा हुआ है, इन प्लस यहाँ पे आपको पॉजिटिव वायर कनेक्ट करना है और उसकी दूसरी तरफ आपको नेगेटिव वायर कनेक्ट करना है। तो यहाँ से भी आप इसमें वोल्टेज इनपुट करा सकते हो। ज़रूरी नहीं कि इसमें 12 वोल्ट ही आप इसमें इनपुट कर सकते हो, आप 12 वोल्ट तक इसमें इनपुट कर सकते हो वहाँ से। इसके अलावा आपको यहाँ तीन पिन और देखने को मिलती है, आउटपुट और ग्राउंड और वोल्टेज इनपुट। तो यहाँ से भी आप आउटपुट ले सकते हो और इनपुट भी यहाँ से दे सकते हो, और आउटपुट इनपुट दोनों वहाँ से तीन पिन जहाँ पे दी यहाँ पे आप दोनों काम कर सकते हो। तो यदि आप किसी प्रोजेक्ट में इसका यूज़ करना चाहते हो और यहाँ पर ये यूएसबी वगैरह कनेक्ट करना आसान नहीं है तो आप इस प्रकार से तीन वायर वहाँ से बाहर निकाल के काम चला सकते हो। तो इसका इस प्रकार से डिस्प्ले है, जो डिस्प्ले है वो आउटपुट वोल्ट दिखाता है कि जो आउटपुट हो रहा है सिर्फ वही वोल्ट दिखाता है, जो इनपुट हो रहा है वो वोल्ट नहीं दिखाता है। तो इसमें एक Potentiometer है जिसको आप क्लॉकवाइज टर्न करते हो तो वोल्टेज इंक्रीज होते हो और इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे तो वोल्टेज डिक्रीज हो जाएंगे। तो अभी मैं आपको वोल्टेज बढ़ा के दिखा रहा हूँ कि इसमें वोल्टेज कहाँ तक जाते हैं। तो अभी लाइट ज़्यादा लाइट होने के कारण इसका डिस्प्ले में आपको क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है कि कितने वोल्टेज है। तो मैं थोड़ा सा इसमें ऐसा परछाई टाइप कर देता हूँ जिससे आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगा। तो अभी 18 वोल्टेज तक आ गए हैं और इसे 20 वोल्ट तक आप इसको बूस्ट और इसको वैसे तो 24 वोल्ट तक कर सकते हैं, लेकिन ये 24 वोल्ट से थोड़ा ऊपर भी बूस्ट हो जाता है। लेकिन आपको 24 वोल्ट से ज़्यादा बूस्ट नहीं करना है क्योंकि Potentiometer की वहाँ पर लिमिट है। तो इस प्रकार से हम इसको 24 वोल्ट तक बूस्ट कर लेते हैं। तो ये जो इसकी जो एम्पियर की लिमिट है काफ़ी कम है इसकी एम्पियर की लिमिट। जैसे कि आप इसमें आधा एम्पियर तक का ही लोड दे सकते हो या एक एम्पियर का भी दे सकते हो। तो अभी जो मैं इसको पावर दे रहा था उस प्रकार से पावर बैंक से दे रहा था। तो आप डायरेक्ट इसको यूएसबी से भी कनेक्ट कर सकते हो पावर बैंक में, यदि आपको 5 वोल्ट से चलाना है तो। और यदि आपको आपके पास पावर सप्लाई वायर में है तो आप वायर भी कनेक्ट कर सकते हो, जिसमें मैंने आपको दिखाया था वहाँ से कनेक्ट कर सकते हो। ये हमारे पास जो बल्ब है सिक्स वोल्ट पॉइंट फाइव एम्पियर के बल्ब है, दो बल्ब, तो दोनों को मैंने सीरीज़ में कनेक्ट कर लिया है। तो इसकी पावर रेटिंग हो गई है, इसकी पावर रेटिंग हो गई है बारह वोल्ट पॉइंट फाइव एम्पियर। तो ये आधा एम्पियर के बल्ब है लेकिन इसमें वोल्टेज बारह वोल्ट का है। तो अब हम देखते हैं इसको कनेक्ट करके कि ये बल्ब किस प्रकार से काम करते हैं। तो सबसे पहले बल्ब फ्यूज़ ना हो जाए इसलिए इसकी जो वोल्टेज था वो मैं कम कर रहा हूँ। तो ये बल्ब को परफेक्ट तरीके से चलाने के लिए 12 वोल्ट की ज़रूरत है, लेकिन अभी मैंने इसको 6 वोल्ट पे सिलेक्ट करके रखा है।
तो सिक्स वोल्ट पे भी बल्ब चल रहे हैं, लेकिन इसका लाइट उतना नहीं आ रहा जितना परफेक्ट होना चाहिए। तो अभी हम वोल्टेज को कम करके देखते हैं कि कम भी होता है इसमें। जैसे कि मैंने फाइव वोल्ट का इसमें इनपुट करा है, लेकिन आप इसमें वोल्टेज को कम कर सकते हो, वन पॉइंट टू वोल्ट तक कम कर सकते हो। यदि आप इसमें बारह वोल्ट का पावर सप्लाई कनेक्ट करते हो और यदि आपको उसको वोल्टेज कम करना है, फाइव वोल्ट करना है, तो वो भी आप कर सकते हो। तो मतलब एक ही circuit में आपको दोनों आइटम मिल रही है कि आप इसमें बूस्ट भी कर सकते हो और यदि आपको वोल्टेज को रेगुलेट करना, कम करना है तो आप वोल्टेज को कम भी कर सकते हो। तो ये एक वेरिएबल वोल्टेज रेगुलेटर हो गया है, इसका आप इसको ऐसा भी बोल सकते हैं। तो इस प्रकार से हम इसको चेक कर रहे हैं। तो मैंने एक एग्जांपल के लिए बल्ब कनेक्ट किया, आप दूसरी चीज़ भी कनेक्ट कर सकते हो। तो जैसे जैसे मैं इसमें Potentiometer को क्लॉक वाइज घुमा रहा हूँ तो वैसे वैसे वोल्टेज बढ़ रहे हैं। इसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि जा जो आप इसमें इनपुट करा रहे हो उसकी पावर अच्छी होना चाहिए। अभी जैसे कि आप देख रहे हो मैं पावर बैंक से इसमें इनपुट कर रहा हूँ, तो पावर बैंक की जो पावर लिमिट है दो एम्पियर तक, तो उसके बाद पावर बैंक में प्रोटेक्शन circuit रहता है तो जो उसको ट्रिप कर देता है। तो अभी जो बल्ब बंद चालू हो रहे हैं वो दो कारण से हो सकता है, या तो उसको पावर बैंक से पूरा पावर नहीं मिल रहा है, या तो जो circuit है उसकी लिमिट आ गई है कि इससे ज़्यादा ये ज़्यादा पावर बूस्ट नहीं करेगा और ओवरलोड में चला गया, इस कारण से वो बंद चालू हो रहा है। तो हम इसमें पावर बैंक में एक पावर मॉनिटर कनेक्ट कर लेते हैं जो हमको बताएगा कि कितने पावर यहाँ से कंज्यूम हो रहे हैं। तो हमको इस प्रकार से एक मीटर मिल जाएगा देखने के लिए, पावर रेटिंग वगैरह हम यहाँ से देख सकते हैं। तो दोस्तों अब मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है और 12 वोल्ट पे इसको चला रहा हूँ, कांस्टेंट 12 वोल्ट है। और इसमें आप देख सकते हो जो पावर मीटर है जो हमारा, वो बता रहा है कि 5 वोल्ट इसमें आउटपुट है और 1.8 एम्पियर जा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि जो पावर बैंक की लिमिट है बिल्कुल हम लिमिट पे ही चल रहे हैं। तो इसमें जो जैसा कि आप देख रहे हो बल्ब वापस से ब्लिंक होने लग गए हैं, क्योंकि मैंने इसमें जो पावर है वो थोड़ा सा बढ़ा, मतलब जो Potentiometer से वोल्टेज थोड़े से बढ़ा बढ़ा दिए थे, बारह वोल्ट के कुछ ऊपर चला गया है। तो जो पावर बैंक की लिमिट है वो लिमिट टच हो रही है, जिस कारण से ये बल्ब ब्लिंक हो रहे हैं। तो पावर बैंक की लिमिट दो एम्पियर की, लेकिन परफेक्ट दो एम्पियर नहीं मिल रहा है, तो इस कारण से ये ब्लिंक हो रहे हैं। और दूसरी बात ये है कि जो हमारा जो बूस्टर circuit है वो भी थोड़ा सा गर्म हो रहा है। जहाँ पर आप देख सकते हो कॉइल है वहाँ से वो थोड़ा थोड़ा गर्म हो रहा है। तो और यहाँ पे आप रेटिंग भी देख सकते हो, पावर जो पावर बैंक की रेटिंग 1.9 एम्पियर तक जा रहा है। इसका मतलब दो एम्पियर पूरा टच हो रहा है, मतलब पावर बैंक की भी पूरी लिमिट में है, फुल लिमिट में, और जो circuit कनेक्ट है उसकी भी लिमिट में। तो इस प्रकार से ब्लिंक कर रहा है। बाकी मैंने इसकी मैक्सिमम लिमिट में आपको चला के बताया है, आप इसको यदि यूज़ कर रहे हो तो इसकी लिमिट इससे थोड़ी सी कम है और ये परफेक्ट तरीके से काम करता है और काफ़ी अच्छा डिवाइस है। यदि आपको चाहिए तो आप इस प्रकार से ख़रीद सकते हो, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। ये डिवाइस की पावर रेटिंग इसलिए कम है क्योंकि इसके अंदर किसी प्रकार की कोई ऐसी बड़ी आईसी Transistor नहीं लगा है, जैसे मोस्फेट या Transistor होता है, इस कारण से इसकी पावर रेटिंग कम है। लेकिन आप इसमें मॉडिफिकेशन करके इसके जो आउटपुट है वहाँ पे एक Transistor लगा के आप इसमें और ज़्यादा इसकी पावर लिमिट बढ़ा सकते हो और इसका जो Potentiometer जिस प्रकार से ये वोल्टेज कम ज़्यादा कर रहा है उस प्रकार से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन छोटे प्रोजेक्ट के लिए ये ये डिवाइस काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि आपको पावर बैंक में आसानी से कनेक्ट हो जाता है और यदि आप मोबाइल चार्जर का यूज़ करना चाहते हो उससे भी बिल्कुल आसानी से कनेक्ट हो जाता है, जिसकी मदद से आप आपके जो प्रोजेक्ट है जिसमें आपको कभी आपके जो डिज़ायर वोल्टेज की आपको प्रोजेक्ट में जो ज़रूरत होती है तो उस हिसाब से आप इसमें वोल्टेज एडजस्ट कर सकते हो। तो इसका मैक्सिमम लिमिट 24 वोल्ट तक जाता है। यदि आपको 18 वोल्ट की ज़रूरत है तो आप इसका डिवाइस का यूज़ सकते हैं। 12 वोल्ट, मतलब आप इसमें 24 वोल्ट के बीच में आपको जो वोल्टेज चाहिए आप वो इसमें सेलेक्ट कर सकते हो। ये हमको इसमें फैसिलिटी मिलती है और बड़े आसानी से वोल्टेज इसमें सिलेक्ट हो जाते हैं। और आपका जो काम है, इसका आपका जो प्रोजेक्ट है स्कूल का, कॉलेज का, या आप दूसरे अपने कुछ ऐसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो तो आपको इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, आपका काम आसानी से हो जाता है। तो ये डिवाइस काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस मैंने आपको इस डिवाइस के बारे में बताया। तो आप मुझे बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा है, पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट जरूर कीजिएगा, कमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।